हेलो एवरीवन, मेरा नाम है RENU KAUSHIK। तो गाइज़ कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे गाइज़। आप लोगों को पता है कि मेरी एक 60 इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज़ चल रही है, जिसके अंदर मैं क्लासरूम कम्युनिकेशन का जो मेरा पहला टॉपिक था उसको कंप्लीट करा चुकी हूँ विद क्वेश्चंस। अगर आप में से किसी ने मेरी वो, वो वीडियो नहीं देखी है तो गाइज़ उसको ज़रूर देखिएगा, ताकि आपके दो नंबर वहाँ से बिल्कुल पक्के हो जाएँ और एक टॉपिक पर आपकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन पाए। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है गाइज वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, वो है टाइप ऑफ सैम्पलिंग, जहां से डेफिनेटली NTA NET के अंदर क्वेश्चंस आते ही आते हैं और बहुत सारे लोगों को इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती है। क्लस्टर क्या है, स्ट्रैटिफाइड क्या है, मल्टी स्टेज क्या है, मेनली पता होता है सबको, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों कंफ्यूजन होती है। तो गाइज मैं पूरी कोशिश करूंगी कि विद एग्जाम्पल्स मैं आपको एक एक टाइप को समझाऊं ताकि आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग इस टॉपिक की बने। आइए बात करते हैं आज के टॉपिक के ऊपर, चलते हैं टाइप्स ऑफ सैम्पलिंग। सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइज कि सैंपल क्या होता है। देखिए गाइज, सैम्पलिंग को समझने से पहले हमें पता होता है कि सैम्पलिंग, सैंपल क्या है। देखिए गाइज, एक होता है हमारी पॉपुलेशन, इस पॉपुलेशन का जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम सैंपल। ठीक है गाइज, मान लीजिए अगर मैं बात करती हूँ कि एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन से एक पार्ट ऑफ पॉपुलेशन जो हमारी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है, कहने का मतलब है ये मेरी पूरी पॉपुलेशन थी, इस पूरी पॉपुलेशन में से मैंने जो सैंपल कलेक्ट किया है, अब जो करेक्टरिस्टिक मेरी इस पॉपुलेशन की थी वही सारी करेक्टरिस्टिक मेरे इस सैंपल के अंदर आ जाएंगी। तो कहने का मतलब क्या है कि पार्ट ऑफ पॉपुलेशन जो मेरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करेगा वो मेरा क्या कहलाएगा गाइज, वो कहलाएगा मेरा सैंपल। और इस पूरे की पूरी को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम पॉपुलेशन। अब इस पॉपुलेशन की स्टडी को अगर मैं बात करूं तो इसको बोलते हैं गाइस सेंसस स्टडी। क्या बोलते हैं? Census study. लेकिन जब मैं इस सैंपल की स्टडी करूंगी तो इसको बोलेंगे गाइस स्टैटिस्टिक। तो क्या हम बोल सकते हैं कि स्टैटिस्टिक क्या है कि जो सैंपल मेरा पॉपुलेशन में से मैंने लिया है उसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं, उसकी स्टडी को हम बोलते हैं स्टैटिस्टिक। ठीक है गाइस, अब उसके बाद क्या होता है कि हमारा जो हमने, जो हमने ये पॉपुलेशन की जो स्टडी करी है गाइस, अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि हम खाली सैंपल की स्टडी क्यों करते हैं, हम इस पॉपुलेशन की स्टडी क्यों नहीं करते। देखिए गाइस, हमारे पास एक्चुअल में इतने रिसोर्सेज नहीं होते, इतना टाइम नहीं होता, इतने मनी नहीं होती कि हम पूरी की पूरी पॉपुलेशन के इंडिविजुअल पर्सन की क्या कर सकें, स्टडी कर सकें। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इस पॉपुलेशन में से एक पार्ट चूज करते हैं जो क्या करता है, जो रिप्रेजेंट करता है हमारी इस पूरी की पूरी पॉपुलेशन को। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं आपका जो है सैंपल। ठीक है, और जब हम इस पूरे की स्टडी करते हैं तो वो हमारी क्या कहलाती है, सेंसस स्टडी कहलाती है। क्लियर हो गया गाइस? क्योंकि अब मैं इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझाती हूँ ताकि अच्छे से क्लियर हो। फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक ड्रग मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, और वो एक रिसर्चर है, वो रिसर्च करना चाह रहा है क्या कि एडवर्स इफेक्ट देखना चाह रहा है या साइड इफेक्ट्स देखना चाह रहा है अपने ड्रग के पूरी की पूरी पॉपुलेशन के ऊपर। तो वो क्या करेगा, क्या वो पूरी की पूरी पॉपुलेशन की स्टडी करेगा या इस पॉपुलेशन में से एक सैंपल निकाल लेगा जो इस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता हो, ताकि उसका टाइम कम लगे, उसके रिसोर्सेज कम लगे और उसके एक तरीके से मनी कम लगे। तो वो क्या करेगा, जल्दी से जल्दी में उसे चाहिए अगर डेटा चाहिए कलेक्ट करेगा तो वो इस सैंपल की स्टडी करेगा जो उसने इस पॉपुलेशन में से निकाली है। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट समझने की वो जो चीज़ है वो ध्यान समझिएगा गाइस, क्या है कि मान लीजिए मेरी पॉपुलेशन है, इस पॉपुलेशन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट एरियाज हैं, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने इस एरिया को उठाया और यहाँ से मैंने सैंपल को चूज कर लिया। अब जो एरिया या टारगेट मेरी पॉपुलेशन है जहाँ से मुझे सैंपल को उठाना है, उसे क्या कहते हैं गाइज, हम बोलते हैं सैम्पलिंग फ्रेम। ध्यान से समझिएगा गाइज कि पॉपुलेशन का वो एरिया जहाँ से मैंने सैंपल को उठाया उसको बोलते हैं सैम्पलिंग फ्रेम। और इस सैम्पलिंग फ्रेम से सैंपल को कलेक्ट करने का हमारा तरीका दो तरीके का होता है, एक होता है रैंडम सैम्पलिंग, एक होता है नॉन रैंडम सैम्पलिंग। या मैं सिंपल वर्ड्स में बात करूं जिसको हम बोलते हैं प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। क्लियर हो गया होगा गाइज। अब उसके अंदर हमारा क्या आता है गाइज, ध्यान से समझिएगा कि टाइप्स ऑफ सैम्पलिंग मैंने अभी बताया आपको कितने तरीके के होते हैं, दो तरीके के होते हैं। आप दो तरीके से सैंपल को उठाने के लिए दो तरीके यूज़ करते हैं, या तो आप प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यूज़ करते हो या नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यूज़ करते हो। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या होती है कि ये मेरी पॉपुलेशन है, अब इसमें से मैं जो सैंपल ले रही हूँ तो इसके अंदर ईच इंडिविजुअल जो है ना, हर एक इंडिविजुअल, उस हर एक इंडिविजुअल को इक्वल या फिर मैं बोल सकती हूँ कि इक्वल चांस मिलेगा मेरी इस मेरे इस सैंपल में आने के लिए। तो जब सभी को इक्वल चांस मिलेगा या रैंडम सिलेक्शन किया जाएगा इस सैंपल में आने के लिए पॉपुलेशन में से, उसको मैं क्या बोलूँगी, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग बोलूँगी। और जब मैं अपनी मर्जी से डेटा को कलेक्ट करूँगी या अपने कन्वीनियंस के बेस पर डेटा को कलेक्ट करूंगी तो मेरा क्या कहलाएगा, नॉन रैंडम सैम्पलिंग कहलाएगा। आई होप गाइज आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हमारा आता है कि हमारे जो सैम्पलिंग मेथड है ना गाइज, उसमें सबसे पहला आता है हमारा प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। मैंने अभी बताया कि पॉपुलेशन का वो पार्ट जिसमें से आप डेटा चूज कर रहे, सॉरी आप जो सैंपल निकाल रहे हो वो सैंपल आपका क्या है कि इक्वल बेस, इक्वल चांसेस के बेस पर आप सैंपल निकाल रहे हो। तो जिसमें सबसे पहला आता है हमारा क्या, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग। देखिए गाइस, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग क्या होता है कि जितने भी पर्सन होते हैं उन सभी को इक्वल चांस मिलता है आपके सैंपल में आने का, ठीक है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हो, उससे अच्छी तरह से क्लियर होगा कैसे। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर टोटल 500 एम्प्लॉयज़ हैं और एचआर टीम जो है ना उस ऑर्गेनाइजेशन की, वो डिसाइड कर रही है कि एक कंडक्ट टीम बिल्डिंग एक्टिविटीज़ की टीम बिल्डिंग एक्टिविटीज़ कंडक्ट की जाए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। वो क्या करेंगी, एक बाउल में चिट डालेंगी। अब वो खुद तो जाके कलेक्ट नहीं कर रही हैं, खुद तो जाके सैंपल नहीं उठा रही हैं, खुद पर्सन को सेलेक्ट नहीं कर रही हैं, वो क्या करेंगी, एक बाउल में चिट डालेंगी और उस चिट में जिस जिसका नाम आएगा वो वो सेलेक्ट कर लिया जाएगा उन एक्टिविटीज़ के लिए। तो क्लियर गाइस, लॉटरी और मैं बोल सकती हूँ कि एग्जाम्पल फिट बैठता है आपका सिंपल रैंडम सैम्पलिंग पर, आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद गाइस क्लस्टर को समझाने से पहले मैं पूरी कोशिश करूंगी आपको स्ट्रैटिफाइड समझाऊं ताकि क्लस्टर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। हम बात करते हैं स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग की। देखिए गाइस, स्ट्रैटिफाइड को समझने से पहले सिस्टमेटिक की बात कर लेते हैं। सिस्टमेटिक सैम्पलिंग क्या होती है? सिस्टमेटिक सैम्पलिंग मेथड आपका वो मेथड होता है जिसके अंदर क्या होता है कि आप एक इंटरवल, रेगुलर इंटरवल के थ्रू क्या करते हो, डेटा को कलेक्ट करते हो। कहने का मतलब क्या है कि आपने क्या किया, डेटा को सिस्टमेटिकली लगा दिया या एक इंटरवल में असेंडिंग ऑर्डर या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में आप डेटा को अरेंज करते हो और उसके अकॉर्डिंग आप डेटा को उठाते हो। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए आपने क्या किया, आपने 500 पीपल थे, आपने क्या किया, पॉपुलेशन आपकी थी 5000, ठीक है गाइस, 5000 पॉपुलेशन थी आपकी। आपने क्या किया, इसमें से 500 लोगों को आपने उठाना है। आप क्या करोगे कि हर टेंथ नंबर वाले पर्सन को क्या करोगे, आप उठा लोगे। इट मीन्स आपने क्या किया, एक सीक्वेंस से डेटा को कलेक्ट कर रहे हो। ये होती है आपकी सिस्टमेटिक सैम्पलिंग। इसके बाद हमारा सेकंड होता है स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग। देखिए गाइस, स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग क्या होता है, इसमें लोगों को बहुत कंफ्यूजन होती है, तो ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग का एक प्रोसेस होता है, वो क्या है कि आपकी ये पूरी की पूरी पॉपुलेशन है, इस पॉपुलेशन को आप क्या करते हो, नॉन ओवरलैपिंग स्टेटास में क्या करते हो, डिवाइड करते हो। मान लीजिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार dollar, thirty thousand, thirty one, forty, forty one, fifty, यहाँ पर क्या है, डॉलर में इनकम दी हुई है। आपने क्या किया, आपने ट्वेंटी टू थर्टी वालों को एक, एक स्टेटा दे दिया, थर्टी टू फोर्टी वालों लोगों को एक स्टेटा दे दिया, फोर्टी टू फिफ्टी वालों को एक स्टेटा दे दिया। आपने क्या किया, ये पूरी की पूरी पॉपुलेशन जो थी ना, आपने एक होमोजीनियस ग्रुप बना दिया। पूरी की पूरी पॉपुलेशन में से आपने क्या किया, आपने अलग-अलग एक एक होमोजीनियस ग्रुप बना दिए, लेकिन कैसे नॉन ओवरलैपिंग ग्रुप बनाए हैं। ध्यान से समझिएगा कि विद इन स्टेटा तो क्या है, होमोजीनियटी है, लेकिन आउटसाइड स्टेटा आप देखोगे कि ये स्टेटा बिल्कुल अलग है इस वाले स्टेटा से, और ये वाला जो थर्टी फोर्टी वाला स्टेटा है ये फोर्टी फिफ्टी वाले से बिल्कुल अलग है। क्लियर गाइस, आपने क्या किया, अब आप क्या करोगे, अब आपने, अब आप हर एक स्टेटा में से, मान लीजिए मुझे फिफ्टी लो, फिफ्टीन लोगों का सैंपल चाहिए, तो आप क्या करोगे, हर एक स्टेटा में से फाइव इसमें से रैंडमली, फाइव इसमें से रैंडमली और फाइव इसमें से रैंडमली डेटा को क्या करोगे, कलेक्ट कर लोगे। क्लियर गाइस, तो स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग आपकी वहां की जाती है जहां पर पॉपुलेशन आपकी कैसी होती है, स्मॉल होती है, या फिर आपकी फाइनेट पॉपुलेशन होती है, जहां पर आपको पॉपुलेशन दे दी जाती है। क्यों गाइज, अब इसका रीजन क्या है, ध्यान से समझिए। इसका रीजन ये है कि अगर मान लीजिए पॉपुलेशन बहुत लार्ज होती तो क्या आपको डिफिकल्टी नहीं होती पूरी की पूरी पॉपुलेशन को होमोजीनियस स्टेटास में बांटने में, तो वहां पर ये आपकी जो फ-, जो आपकी ये स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग है वो आपकी सूटेबल नहीं होती। आई होप गाइज आपको स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं आपका क्लस्टर सैम्पलिंग। देखिए गाइज, क्लस्टर सैम्पलिंग क्या होती है। क्लस्टर सैम्पलिंग भी जो है ना वो एक स्ट्रैटिफाइड की तरह ही होती है, लेकिन इसके अंदर डिफरेंस क्या होता है ध्यान से समझिए। ये एक आपकी पॉपुलेशन है। सबसे पहले इसको एक एग्जांपल से समझाती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाएगा, इस ध्यान से समझिए। मान लीजिए मुझे कोरोना के पेशेंट जो है ना उनका डेटा कलेक्ट करना है। आप क्या करोगे, मान लीजिए आप ये देखोगे कि ये है आपका यूपी, ठीक है, ये है आपका पंजाब, ये है आपका राजस्थान, ये है आपका केरला और ये है आपका महाराष्ट्र। ठीक है गाइस, ये पूरी की पूरी मेरी क्या है, ये पॉपुलेशन है। ये पूरी की पूरी पॉपुलेशन है जो किसमें डिवाइडेड है, पहले से पहले ही एक एक ग्रुप में, हर एक स्टेट अलग अलग एक तरीके से क्या है, डिवाइड है।
आप क्या करोगे, अब आपने क्या किया, आपने इनमें से कोई एक ग्रुप सेलेक्ट कर लिया। इट मीन्स आपने मान लीजिए यूपी से, मान लीजिए यूपी के अंदर कोरोना के जो बहुत सारे पेशेंट हैं, आपने क्या किया, आपने यूपी में से डेटा को कलेक्ट किया, ठीक है। अब आपने सबसे पहले यूपी उठाया, आपने यहाँ से एक ग्रुप उठाया, आपने एक क्लस्टर को चूज किया। अब इस क्लस्टर के डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ होंगे, यूपी के अंदर ये सिटीज़, ये, ये, ये। आपने क्या किया, आपने इस सिटी को उठाया। अब इस सिटी में से आप जो डेटा कलेक्ट करोगे, जो रैंडमली सिलेक्शन करोगे डेटा का, वो क्या कहलाएगा, आपका क्लस्टर सैम्पलिंग कहलाएगा। इसको हम एरिया सैम्पलिंग बोलते हैं कि आप एरिया वाइज डेटा को कलेक्ट कर रहे हो, या मैं इसको बोल सकती हूँ टू स्टेज सैम्पलिंग। आपने पहले यहाँ ग्रुप, ग्रुप को चूज़ किया, आपने पहले एक क्लस्टर उठाया, फिर ये जो क्लस्टर उठाया इसमें से आपने क्या किया, इसमें से भी आपने एक पर्टिकुलर सिटी को उठाया और उस सिटी में से डेटा को कलेक्ट किया। ये तो हो गई आपकी क्लस्टर सैम्पलिंग। अब यहीं पर गाइस ध्यान से समझिएगा कि जब आप इस पर्टिकुलर सिटी में से आप एक पर्टिकुलर एरिया को चूज करोगे, उस एरिया में से भी आप एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को चूज करोगे, तो ये कौन सी सैम्पलिंग हो जाएगी, ये कहलाएगी आपकी multi stage sampling. It means एक से ज़्यादा स्टेज के अंदर आप क्या कर रहे हो, डेटा को कलेक्ट कर रहे हो। देख रहे हो आप कि क्लस्टर के अंदर क्या होता है, टू स्टेज सैम्पलिंग होती है, लेकिन मल्टी स्टेज सैम्पलिंग के अंदर आप एक से ज़्यादा स्टेज के अंदर डेटा को रैंडमली क्या कर रहे हो, सेलेक्ट कर रहे हो। तो गाइज क्लस्टर सैम्पलिंग, आपकी स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग और सिंपल रैंडम तीनों ही आ जाती हैं आपकी मल्टी स्टेज सैम्पलिंग के अंदर। आई होप गाइज ये आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको एक चीज़ समझाने की कोशिश करना चाह रही हूँ, वो है आपका स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग और आपका जो आपकी क्लस्टर सैम्पलिंग है उसके अंदर आपका डिफरेंस क्या होता है। देखिए गाइस ध्यान से समझिएगा, एक होता है आपका स्ट्रैटिफाइड, एक होता है क्लस्टर। स्ट्रैटिफाइड में क्या हुआ था, स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग आपकी वहाँ यूज़ की जाती है जहाँ पर आपकी पॉपुलेशन क्या होती है, स्मॉल होती है, और वहाँ पर जहाँ पर आपकी पॉपुलेशन लार्ज होती है वहाँ पर कौन सी आप यूज़ करते हो, क्लस्टर सैम्पलिंग यूज़ करते हो। मैंने इसका रीज़न आपको दिया था कि अगर मान लीजिए आपकी पॉपुलेशन फाइनाइट है तो आप, आप स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग यूज़ करोगे। क्यों? क्योंकि डेटा को होमोजीनियस जो ग्रुप है ना उनमें बांटना बहुत ही डिफिकल्ट होता है, बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग भी होता है और बहुत टाइम भी लगता है और मनी भी, आपके रिसोर्सेज भी ज़्यादा लगते हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ किस कहाँ पर सूटेबल होती है, जहाँ पर स्मॉल एक तरीके से पॉपुलेशन होती है। लेकिन क्लस्टर के अंदर क्या होता है कि आपके डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में पॉपुलेशन बटी हुई होती है और वहाँ से आप क्या करते हो, रैंडमली किसी भी क्लस्टर को उठाते हो और वहाँ पर क्या करते हो, आप डेटा को गैदर कर लेते हो। अब यहाँ पर जो मेन डिफरेंस वो हुआ वो ये है कि स्ट्रैटिफाइड के अंदर आपने क्या देखा कि जो जो स्ट्रेटा हैं वो कैसे हैं, वो होमोजीनियस नेचर के हैं। गाइज यहाँ पर बहुत लोगों को बहुत डिफिकल्टी होती है कि क्या होमोजीनियस क्या आपका हेट्रोजीनियस। ध्यान से समझिए, यहाँ पर क्या था, होमोजीनियस। स्ट्रैटिफाइड के अंदर जो आपके जो स्ट्रेटा होते हैं वो होमोजीनियस नेचर के होते हैं सारे, और क्लस्टर के अंदर आपके जो क्लस्टर होते हैं वो आपके हेट्रोजीनियस नेचर के होते हैं। मैंने आपको बताया था ना कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप थे, उन ग्रुप में से ये पहले से पहले क्या है, इन ग्रुप में से आप किसी एक को उठा रहे हो और उस एक की क्या कर रहे हो, रैंडम सैम्पलिंग चूज कर रहे हो। तो यहाँ पर आप देख रहे थे सारे के सारे क्लस्टर क्या हैं, हेट्रोजीनियस नेचर के हैं। आई होप गाइज मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको इस टॉपिक की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग दूँ और, आई होप गाइज ये आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much guys.